सवागत है आज की नए वीडियो पर सौरव सर नाम का एक भाई ने कॉमेंट किया था कि गैल ड्रम का रिपेरिंग कैसे करूं एक वीडियो बनाओ करके बोला था ए रहा गैल ड्रम कंडिशन इसका बड़ी है उतना कुछ ज्यादा खराब नहीं हुआ है बस इसका जो ये पत्ती रहता है ये पूरा घीज गया है और कहीं कहीं पर ये छोटा सा छेद हो गया है ये भाई रिपेरिंग हो जाता है ये गैल ड्रम ये जो अपना गाड़ी में गैल ड्रम लगा है देखो ये पत्ती पूरा वेल्डिंग है इसलिए इसको निकाल कर ही रिपेरिंग किया जा सकते हैं और कई गाड़ी में ये पत्ती वेल्डिंग नहीं रहता है इसमें जगा जगा पर 4-5 बोल्ट टाइट रहता है उसको लगे के लगे ही गाड़ी अंदर घूसके बोल्ट ढिला करके पत्ती बाहर निकाल लो और फिर वही साइच का पत्ती कटवा के उसमें छेद करा दो फिर उसको गेल्डरम में लगा दो फिर गेल्डरम फिर नया जैसे हो जाता है और अगर ऐसे जगा जगा छेद हो गया होगा तो फिर गैल ड्रम को सिधा बाहर निकलवा के इसमें छोटा-छोटा चादर वेल्डिंग करवा दो जहां जहां पर छेद है वहां पर और नया पत्ती लगवा लो फिर इसको बढ़िया सब बैलेंस करा के फिर गाड़ी में लगा दो और कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है म में एका रीट है और जिस समय हमने लगाया था इस गाड़ी पर तो तीन हजार रुपया था रेट अब डबल हो गया गैल ड्रम का रेट इसको खोलने के लिए एलिविटर जो है भूसा वाला एलिविटर रहते हैं यह दोखो यह भूसा वाल एलिविटर पूरा उतारना गैल ड्रम को खोलने के लिए कोई जोरी नहीं है यह फीटर बाक से उतार के थ्रेशर निकालना यह रहा अपना करतार कंबाईन अंदर जाके दिखाता हूं इसका गैल ड्रम कैसे है अपने करतार कंबाईन का गैल ड्रम है यह देखो इसमें कोई वेल्डिंग यह नहीं हुए पद्टि में सभी पत्ति ऐसे बॉल्ट बें टाइट है देखो 6 बोल्ट लगे हैं सभी पत्ती में देखो बोल्ट लगा हुए है यह वाले गेल्डरम में यह सभी बोल्ट खोल के पत्ती बाहर निकाल दो फिर नया पत्ती खरीद के उसमें ऐसे छेत करा के फिर टाइट कर दो फिर यह कई सीजन तक देखने का जोरत नहीं पड़ता यह देख लो सभी में बोल्ट लगा हुए है यह वाला बढ़िया रहता है वो वेल्डिंग वाला बेकार रहता है उसको बहार निकालना ही पड़ता है रिपैरिंग के लिए इसमें छोटे छोटे छेत हो गया था तो इसमें अलग से चादर लगवा दिये हैं अगर कुछ कारण मस गयल ड्रम को निकालना पड़े तो फिर इधर पीछे घूसके यह देखो यह टाक्की खोलके यह कैप खोलके अंदर में जो लॉक बोल्ट जो भी लगा रहता है उसे खोल दो और साप्ट बहार निकालके यह रहा एक और कैप लगा है बड़ा सा यह दे लगते हैं ट्रेक्टर वाले कंबाइन में ऐसा कोई अप्शन नहीं रहता है इसमें बढ़ी आसा सिस्टम दिये हुआ है ताकि कोई भी ड्रैवर या फोर्मैन को ज़्यादा तकलिफ उठाने की जौरत ना पड़े एक और भाई ने कॉमेंट किया था जहां तक वो भी यूटूब चैनल चलाता है ट्रेक्टर रियालेटी करके उसका चैनल है उसने कॉमेंट किया था कि गाड़ी धान को पिछे से बाहर उड़ा रही है उसका एक वीडियो बनाओं करके बुला था और फिटर वाक्स से धान को बाहर के तरफ रहा है उसके लिए भी एक वीडियो बनाओं करके बूला था अगर गाड़ी दाने को पिछे बाहर उड़ा रही है तो फिर यह पुली को छेड़ चाड़ किया होगा चैनल तो फिर ज्यादा छोटा लगा दिया होगा इसलिए ब्लोवर का स्पीड बहुत ज्यादा हो गया होगा इसलिए दाने को बाहर फेक रहा है और दूसरा कारान यह हो सकते है यह देखो हावा का पोजीशन सेट करने का यह लिवर है इसको कि अपने हिसाब से कहीं पर भी सेट कर दो यहां पर हमने कर रखा है अंदर में एक छोटा साई देखो प्लेट है अब का पोजीशन सेट करने के लिए प्लेट दे रखा है इसको अपने अकॉडिंग एक जगा पर सेट कर लो और दाना फेकने के एक और कारण हो सकता है यह देखो सीप या तो फीर सीप चोक हो जाता होगा इसलिए दाने को बाहर फेक रहा होगा गाड़ी सीप का सेटिंग ऐसे करे ताकि दाने में ज़्यादा कच्रा भीना जाए और कच्रे के साथ में दाना बाहर भीना आए भाई ने बोला था कि फिटर बाक्स से दाने बाहर फिकता है भाई मैंने तो ऐसा कभी देखा नहीं कि फिटर बाक्स से दाने फिकता है फिटर बाक्स से जो फसल कटा हुआ रहता है वो फिर से बाहर आ जाता है यह जो चैन दिख रहा है न वो नीचे वाला चादर से बिल्कुल थोड़ा गेप करके चलना ची फिर फसल बाहर नहीं आता आप बोल रहे हो कि फिटर बॉक्स दाना बाहर फिकता है वो उसका प्रावलम नहीं होता अभी है यह दखो यह फ्रॉंट अगर यहां पर कभी कभी फसल पूरा लिपड़ जाता है फिर फसल कटके अंदर के तरफ जाता है उसको यहीं पर जड़ा देता है फिर वही बाहर के तरफ फेखने लग जाता है जाता है अ हुआ है एक अ अ यह रहा गरारी बड़ा मुस्किल से निकला गरा रही है और बेरिंग भी नहीं कलर रहा था तो देखो और दिंग को काटें क्लेंडर से और यह बेरिंग भी अगरा बेरिंग का कलर इसे भी काटेंगे यह देखो कॉलर भी निकल गया गलेंडर से काटके निकालें इसको भी अब गाड़ी के हैड्रोलिक आईल में जो फिल्टर लगा रहता है उसे निकालेंगे हेड्रोलिक टैंक हो रहा है यह जो पाइप दिख रहा है उसको खोल के इसका आईल बहार करेंगे क्योंकि इसका फिल्टर चोक हो गया होगा जहां तक बहुत टाइट है श्टेरिंग कि अधिया प्रफिल्टर लगा है इसेड़ भी आई फिल्टर लगा है इस इड़ भी आई फिल्टर लगा है और दोनों को निकालेंगे कि यह देखो आई फिल्टर टंकी के अंदर में रहता है एक और है उससे भी निकालेंगे इधर है कि यह रहा आई टेंग इसमें बहुंच सारा गंदगी जम गया था इसलिए इसको बाहर निकाले है साफ करने के लिए इसको फिट करके इसका जो आई फिल्टर ही है इसको भी अच्छे तरीके से साफ पर्क लगाएंगे अभी यह रहा ओल टेंग यह भी हो गया फिट और यह इंजन एक सो एक एच्पी का इंजन है यह यह साफ्ट अभी लग गया और कल मोटर का काम करेंगे पूरा खोलेंग इसको कैसे क्या सेटिंग करते उससे भी बताएंगे यह रहा अपना आमा और यह है अपना घर ऐसे जानकारी भरी वीडियो देखने के लिए वीडियो लाइक करें और चैनल सस्क्राइब करें धन्यवाद जार मोटर के लिए बताएंगे रगवाद